इस नाइन फ्रॉम एमेला गर्वाल चप्टर 18 एकसरसाइज 18.2 टू कुस्टन में फर्स्ट तो फर्स्ट को स्टार्ट करने से पहले हैं बेसिक कॉंसेप्ट क्लिक कर लें देन आफ्टर कुस्टन को स्टार्ट करते हैं तो यहां पे देखिए कुस्टन है विधाउट यूज 18 की भी होती है 72 की भी होती है लेकिन हम इसे exact कैसे find करें एक 100 ट्रिक से तो उसके लिए समझते हैं टिकना मेट्री के right angles degree right angles की degree में क्या होते हैं जैसे की यहां पे 90 है ठीक है हम जब graph देखते हैं तो first quadrant में देखते हैं जीरो होता है ठीक है यह आपका 90 डिकरी होता है तो जब हम यहां पर फास्ट है जैसे साइन, साइन ठीटा, तो साइन ठीटा के अकोर्डिंग जब हम नाइन टी पर वर करते हैं, नाइन टी माइनस ठीटा, क्योंकि यहां ठीटा है, तो जब हम नाइन टी के अकोर्डिंग से चेंज करते हैं, तो इसमें क्या चेंज होते हैं तो वही हम देखेंगे कि साइन 90 माइनस सीटा जब हम 90 के कोर्डिंग से चेंज करते हैं तो साइन किस प्रकार से चेंज होता है कि क्यूंकि फर्स्ट में यह साइन तो इसको हम trick के according आपको explain कर दे रहे हैं आपके पास name कितने है टिग्णमेट्री रिशियो पे 6 कितने है 6 first name क्या है sign then after आप क्या बोलते हैं cause then 10 then after caught then after sick then after cause sick अब जंदली यही name के use करते हैं आ तो बस यही तो करना है तो जब sign right angles के according जब change होते है तो यह दोनों एक दूसरे के pair बनाते है अगर आपको नाम setup learn है तो देखे जैसे यह आपको learn है उसी के according ही से work करना है कैसे जिसे sign sign के बाद आप जंदली किसका नाम लेते हैं उसके बाद cause का तो sign को हम जब 90 हैं right angles के according जब change करते है तो just वगल वाला ही उसका answer होता है just downside जो आप second name लेते हैं वही हो जाता है cause ठीक है और जब हम cause को 90 के according change करते है तो क्या हो जाता है sign यानि अगर हम यहाँ पे देखें तो दोनों यहाँ पे दो दो कर pair से चलते हैं ठीक है 90 के according देखे जैसे आपने sign cause बोला वैसे sign एक दूसरे के से change होता है दूसरा 10 cause के साथ तो 10 आप देखेंगे तो 10 90 minus theta जब हम change करेंगे तो just उसका opposite होता है क्या हो जाता है cause तो जब हम इसे 90 के according करेंगे तो sign यहाँ पे आपका हो जाएगा cause theta और जब हम cause के according change करेंगे तो यहाँ पे आपका हो जाएगा sign theta ठीक है 90 के according जब हम 90 ठीकरी से change करेंगे वैसे 10 को जब हम change करते है 90 के according तो क्या हो जाता है cause ठीक है वैसे cause को अगर 90 के according change करेंगे तो यहाँ पी हो जाता है 10 मतलब यह दो दो के pair है जैसे ही आपको लगना है वही उसका फार्मूला है इसके बाद सिक की बारी है तो सिक भी सिक का भी वही फार्मूला होता है अगर 90 के according चेंज करें तो यह क्या हो जाता है कॉसिक ठीटा और कॉसिक ठीटा के according अगर आप 90 चेंज करते है राइट एंगल से डिगरी तो बन जाता है आपका सिक ठीटा तो जैसे आप नेम इसका यूज करते है टिंग्नमेर्ट्री में वही उसका एंसर भी ओजाता है जीसे आपने बोला साइन फिर कॉस का जंदली आप नेम लेते हैं जैसे साइन और कॉस आपने दू का नेम लिए Y90 का pair है Y90 का changes है उसके बाद आप 10 के बाद caught का नाम यूज करते हैं तो 10 के साथ cause कही setup होता है sign का cause और sick के साथ cause है अब देखिए इस exercise पे हम आपको first ही explain कर देते हैं कि आपको किस टाइब की question मिलेंगे ठीक है और आपके पूरे concept यहीं पे ही clear हो जाएंगे 18.2 पूरे exercise ठीक है तो चली start करते हैं वो किस टाइब की question मिलेंगे और आपको क्या problem होगी इस exercise में हम start करने सपहले ही बताए दे रहे हैं ठीक है तो यहाँ पे देखिए आपको first देखिए हमारे पास कितने sign होते हैं four sign जंदली plus minus into or divide इतने ही होते हैं ना plus minus into or divide तो अगर plus हो और minus क्योंकि दोनों सेम ही होते हैं सिर्फ plus और minus में यह different होता है कि इसमें add होता है इसमें subtract तो अगर plus minus आपके पास sign जैसे हमने यहाँ पे दे दिया sign कोई भी number जैसे इसी में देखिए हम इसी से use कर लिए 18 है तो आप 18 ले लिजे और plus यहाँ कर लिजे sign 72 तो आपको इस तरह की यह question मिल जाएंगे देखिया आप on में है हमने इसे किसमें change कर दिया plus पे तो यह भी आपका solve होगा easy method से मतलब कहने का means plus हो या minus हो अगर इसके बाद हम यह तो हुआ first sign ठीक है then second sign अगर multiply है क्या है multiply मतलब cross अगर यह sign है तो यह दोनों सटे हुए होंगे एकदम पास पास जैसे हम इसी question को बनाएं तो इस sign 18 into sign 72 अभी हम prove भी कर देंगे कैसे ठीक है यह हुआ second मतलब past में क्यों क्यों क्योंकि अभी हम आपको बताएंगे कि किस तरह से question solve होंगे अभी हम आपको सिर्फ दिखा रहे हैं कि question किस तरह से मिलेंगे अगर plus या minus में होंगे तो अगल बगल होंगे और बीच में sign होंगे और उनके pair होंगे जिससे हमें इन फार्मूले से solve करना है second multiply है तो एकदम multiply हम साथ में ही रहेंगे आपको अगर यहाँ plus है और यहाँ back extra है तो आपको इधर से उधर जाने जरूत नहीं होगी आपका answer यहीं कहीं छीपा होगा एक दूसरे के साथ थर्ड आता है divide तो divide के तो name में ही आपको वो मिल रहा है जैसे कि आप यही question ही देख लिजे upon में है ठीक है किस form पर मिलेगा यही question sign 18 और sign 72 clear चलिए फर्स तो यह हुआ कि आपको किस types के इस exercise में question मिलेंगे तो हमने आपको explain कर दिया अब जैसे हम यहाँ पर solution बताएंगे आपको सब समझ में आजाएगा कि यह क्या हुआ है तो चलिए question स्टार्ट करते हैं ठीक है question किस type से तो आपको क्या मतलब क्या आप mistake कर सकते हैं उससे गौर समझेए क्योंकि एक ही question में पूरे solution है जैसे हम यह question को attend करते है क्या है cost 18 ध्यान दीजिएगा cost 18 यह लिखा हुआ है upon sign 72 sign 72 degree ठीक है अब जन्रली आप 18.1 को left करके 18.1 थोड़े से अपने mind में याद करिए 18.1 में आपको डिग्रियां कैसे मिलती थी cost 30 sign 90 sign 30 क्यों क्योंकि dignometry ratio में हमने 5 value को find किया 0 30 45 60 and 90 इसके लाबा तो कोई नहीं find किया तो जब हम इसी के according हमें मिल जाता है तो हम तुरांट answer बता देते हैं लेकिन यहाँ पे देखिए 18 है जो हमारी इस degree में अब level नहीं है तो हम इसे कैसे sort trick से solve करें तो ध्यान से देखिएगा हम इसे किस easy method solve करें कैसे वो set up हो जाए तो देखिए आपको परसान होने के बिल्कुन ज़रूरत नहीं आप यहाँ पे देखिए number क्या है आपके पास 18 downside number क्या है 72 आप किसे पसंद करते हैं मतलब इसे आप solve करना पसंद करेंगे इसे जो अवह आपकी इच्छा है ठीक है क्योंकि हम आभी friend to friend नहीं बैठे हैं कि हम आपसे discuss करें मालीजे आपने पसंद के एकसर हम इसे change करना चाहते है दो मेंसे किसी एक को ही change करना है ठीक है इसे change करना है तो आप एक काम करिए यह cause को लिख लीजे यहाँ पर जो हम बोलना है ध्यान समझेगा क्योंकि यह पूरे exercise में आपको ही करना है और आपके mistake यहीं पर होगी cause आपने जो name है जिसको आप change करना है उसका नाम आप note कर लीजे अब बगल में आपका क्या लिखा है 18 वो 18 को मत लिखिएगा 90 कर लीजे क्योंकि हम right angle के recording solve करना है तो पूरे exercise में आप 90 का ही use करेंगे 90 लिख लीजे और minus का use क्योंकि 90 से सभी डिग्रिया जितने भी इस exercise में मिलेंगी और सब कम मिलेंगी 90 से बब आपको नहीं मिलेंगी ये बात आप रखिएगा ठीक है क्योंकि आप right angle के recording पढ़ रहे हैं इसलिए सभी कम ही रहेंगी तो 90 मेंसे क्या minus करेंगी 18 आ जाए भई ये बताईए मालीज यह 45 है क्या 45 को 90 upon 2 right नहीं कर सकते कर सकते हैं हम इसे 43 plus 2 नहीं light कर सकते हैं हम इसे 45 minus 2 right नहीं कर सकते हैं कर सकते हैं तो इसे क्यों नहीं कर सकते हैं बिल्गुन कर सकते हैं तो हम इस 90 में क्या minus करेंगी 18 हो जाए तो आपको सूचने जरूद नहीं है या आपको minus भी नहीं करना है सिर्प आप नीचे वाला नंबर देख लिजी ओ क्या है जो नीचे नंबर होगा denominator में क्योंकि अपान में आप पढ़ रहे हैं तो आपको अपान में मिलेगा तो इसका setup आपके नीचे होगा तो जो 90 में आप क्या minus करेंगे नीचे वाले नंबर को आप minus कर देजिए जो उसकी डिगरी होगी simple अब आप एक बार minus करके देख लिजिए एक team ही होगा आप देख लिजिए अगर एक team नहीं आया तो समझ जाईए question फिर wrong होगा क्योंकि इसका setup फिर बनेगा ही नहीं अब देखिए downside क्या है sign 72 उसे बिल्कुन भी मत change करिए अब देखिए ध्यान से क्योंकि mistake आप यहीं पे करेंगे हमने आपको character बताया कि जो name को आप change करना चाहते है उससे बिल्कुन भी मत touch करिएगा उससे वही form पे write कर दीजिए अब एक को बदलना है तो 90 minus क्यों क्यों क्योंकि भी इससे हम change करना चाहते है तो उसका setup आपको कहा मिलेगा downside कहा मिलेगा downside तो 72 हमने कर दिया अब यहां देखिए यह माल लीजिए थीटा है क्योंकि 72 जो है थीटा फॉम पे है थीटा के place पे है तो इसको आप यहां पे चेक करिए यह फार्मूला आपका यह फार्मूला आपका यहां से belong करता है गोर से देखिए cos cos 90 90 minus minus थीटा यह थीटा तो हमें result क्या मिला sin थीटा मिला ना तो हम यहां पे write क्या करेंगे sin और थीटा के place पे क्या है देखिए 72 लिख लीजिए अब आप आपान की नीचे 72 है sin 72 यह आपका cancel हो गया one आगया answer तो आपको समझ में आगई बात यही तो इस exercise पे करना है तो चलिए exercise में भी करते हैं तो आपको और ज़्यादा easy लएगा देखिए यह वही question है हमने इसे solve कर दिया same ही question है ना cos 16 sign 72 कि हमने solve कर दिया clear चलिए second देखते हैं अब देखिए second में आपका 1041 cot 49 हमने आपसे पहले ही बताया था कि आपको 4 ही sign पे और एक बात यादा किएगा कि आपके जितने भी question है वो सभी question इनके setup से ही आएगा अगर sign right है तो cause आएगा उसके साथ 10 अगर है तो caught आएगा उसके साथ sick है तो cause sick आएगा इनके अलावा कोई भी changes नहीं आएगे हर एक question पे यह बात या दखिएगा देखिए आप on में है तो यहाँ पे क्या है 10 इस बार denominator में change करते है ठीक है तो denominator के लिए उपर वाले numerator को आप छोड़ दीजे जैसा है ठीक है right इतना आपको clear हो गया था अब denominator में आप जैसे caught है caught को पहले से लिख लीजे किसी प्रकार का उसमें changes मत करिएगा अब आप पहले से advance 90 इसको बिल्कों नहीं मत देखिए 90 माइनस तक आप पहले से लिख लीजे उसके नेम के साथ caught है caught हमने किया 90 माइनस अब देखिए यहां पे आप 90 में क्या माइनस करेंगे 41 हो जाए 49 मत लिखिएगा otherwise wrong हो जाएगा तो आपको सर्च करने ज़रूत नहीं है यह चेक करने भी ज़रूत नहीं आप उपर के जो भी नंबर है उससे आप यहां पे राइट कर लीजे डायरेक्टली डायरेक्टली आप राइट कर लीजे जैसे हमने इसमें आपको बताया है कि 18 है तो आप कॉस सेम लिख दीजे ब्रैकेट बना लीजे 90 लिख लीजे माइनस तक यहां तक लिख लीजे उसके बाद जो नंबर लिखना है उससे डिनोमेटर से आप टेक कर लीजे और लिख दीजे अब एक बार आपको चेक करना है 10 होगा या नहीं होगा पॉसिवल है तो एक बार माइनस कर सकते है 10 माइनस 2 8 8 माइनस 7 यह 1 क्लियर हो गया इसी तरह आप यहां भी चेक कर सकते है 10 माइनस 1 9 8 माइनस 4 4 simple अब यहां पे देख सकते है हमने आपको बताया इतना साइन कॉस यह दोनों पेयर हुए 10 कॉट अब 10 यह टीटी है देखिए दोनों पेयर है तो 10 को तो आपको चेंज नहीं करना है 41 ही है अब कॉट 90 माइनस ठीटा तो 10 ठीटा ही होता है और ठीटा के प्लेस पे देखिए क्या है 41 तो आप 10 41 राइट कर लीजे यह आपका कैंसिल हो गया और यह सिंपल आपका एंसर चलिए थर्ड नमबर देखते है कॉसिक 17 डिगरी 30 मिनट इसमिनट बूलते है ठीक है अगर यह मिनट है और अगर हम और राइट कर दें माली जे एक प्रेक्टिकल आपको दिखाते है यह आपको 10 में मिलेगा यह 11 में तो स्योर ही मिलेगा यह रेडियन के अकॉर्डिंग चेंज होते है माली जे 20 डिगरी है और 30 यहाँ पे हम डैस कर दें और यहाँ पे 21 डवल डैस कर दें तो इसका मिन्स क्या होता है इसे मिनट बोला जाता है वन डैस को याद रखिएगा वन डैस को वन डैस जैसे वन डैस है सब्स तो इसे मिनट बोलते है और अगर डवल डैस है तो इसे सेकंड बोलते है यह बात याद रखिएगा clear और जब आप next classes में जाएंगे तो आपका आल डेडी सभी clear हो जाएंगे इसकी भी थोड़ा सा long थे हो दिये तो लेकिन हम तो अभी तो normal way पे कर रहे हैं तो चलिए solve करते हैं हमारे पास 30 तो same ही है ना कोई अगर changes होता तो जरूर problem होती तो इसे आप बिल्कुन ही मत देखिए सिर्फ इतना देखिए 30 मत देखिए ना माली जा है ही नहीं अब बताईए sign के pair cos 10 का pair cos a cot sick का pair cos sick सिक का pair आपका cos एक दिख रहा है तो आप बताईए किसे change करेंगे सिक को को सिक को चलिए sign कर देते हैं तो आप numerator को बिल्कुन ही मत टच करिएगा ठीक है सिक देखिए तो सिक नेम तो बिल्कुन ही मत टच करिएगा 90 आप कर लिजे माइनस कर लिजे 72 मत लिखिएगा उपरवाल नंबर को लिखना है तहाँ पर हो जाएगा 17,30 डेस चलिए माइनस करके चेक करिए आपको ये मिलता है नहीं मिलता 72 तो 10 माइनस 7 3 and 8 माइनस 1 ये आपका 7 clear तो ये आपका सेम हो गया अब आप यहाँ पर राइट कर लिजे कॉसिक 17 डिगरी 30 डेस अपन सिक 90 माइनस सीटा कॉसिक और यहाँ पर लिख लिजे 17 डिगरी 30 डेस ये 30 मिनट तो इसे कैंसल करने में आपका क्या एंसर आगया 1 now second to first caught आप नमबर मत देखे सिब सेटप देखे upon में है तो हमने आपसे बताया था कि upon का सेटप ये है और ये दोनों सेटप में होंगे साइन अगर होगा तो कॉस टेन होगा तो कॉट सेख होगा तो कॉस चिक करिए है या नहीं कॉट है हो है तो कॉट के साथ आपका टेन ही होगा क्लियर यहां देखिए कॉस है हाँ है कॉस के साथ क्या है सेटप साइन तो क्या है है हाँ है चली स्वाल कर लेते हैं तो कॉट कि युए से ज चेंज करना चाहें जनी आप क्नाइट ऑ गफ करते हैं तो कौरत को ने critically करेंगा नाइन्टी माइनश डाउनसाइड जो नमबर ली करत जाए और यू आपका नैंटी माइनश। 50 यह आपका आगया 40 और downside आपका 10 50 degree माइनस 1 upon 2 इसमें से भी change कर लिए दिखे numerator में कि चली numerator में change कर लिए तो cos को मट्टेश करिएगा 90 minus downside नमबर आप downside लिख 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 आपका एंसर है तो सेकंड तू सेकंड माल लीजिए थोड़ी देखली यह आपी अबजेक्टिव कुस्चं टाइब क्या आज़ा तो आप आपको पोजेंक्टिव में इससे क्या करेंग तो आप क्या होगा क्लियर क्यों क्योंकि कैंसिल ही तो होना है सब को पेर ही बनना है तो देखे किसी को भी आप चेंज करें चले हम निमरेटर ही कर दें तो नेम मत कर दिए सब कर देगा थे नाइंटी मैंनस डाउंसाइट का नंबर लिख लिए 14 अप मैनस करके चेक कर लिए lt ow 49 होगा ये ये होली स्कूयर सेम ब्रोसेस आपका इधर भी कर लिए 주 आए कॉस चेंज कर लिजे 90 मैंस डाउन साईड का नमबर लिख लिजे और चेक कर सकते हैं आप फोर्टी वन ही होमा यह सभी कई स्वाइर हैं साइणाणाण फोर्टी वनहीं क्योंट स्वाइब टानि को स्वाइब दाउय को ricsquare cancel one आगया यह भी cancel one आगया वही बाप थूहीं नग福 लॉट्ग oneक लॉट उंधर दिस्टा है अप इसका एंसट क्या होगा आप जल्द से जल्द बता सकते हैं ऴैए यह तो setup होगा तो वन होगा यह भी setup आप होगा 1, 1-1, 0, जैने इसका एंसर पहले से एडवान से 0 होगा, चलिए चिक करते हैं, होता है नहीं होता, तो देखे पहले आप उंगलियों में चिक कर लीजे, सही एक नहीं, साइन के साथ क्या चलता है, पियर, कॉस है क्या, हाँ है, सिक है, तो सिक के साथ, साइन कॉस ट 18, माइनस इस में किसी को बदल लीजे, सेक को बदल लेते हैं, 90-58, नमबर वस आप या रखिएगा, डाउन साइट का ही नमबर लिखिएगा, तो अपने आप उपर वाला जाएगा, कॉस एक 58, साइन 90-ठीटा, कॉस ठीटा, ठीटा के प्लेस पे 13 है, और यहाँ भी कॉस ए 18 ही हुआ, माइनस सेक, सेक 90-ठीटा क्या होता है, कॉस एक, कॉस एक ठीटा के प्लेस पे प्लेस पे 58, यहाँ तो डाउन साइट 58 ही है, यह आपका 58, कॉस 18 से कॉस 18, कॉस एक 58 से कॉस एक 58, तो वन माइनस वन, जीरो, क्लियर, चलिए, सेकेंड टू फोर्ट करते हैं, तो य साइन, कॉस, साइन, कॉस, साइन, कॉस, सभी सेट अप हैं, बस लिखना ही तो है, चेंज कर लिजे किसी को, कॉस को ही चेंज करते हैं, तो 90 माइनस डाउन साइट का नंबर लिख लिजे, 15, 19 माइनस 15, 75, no doubt, साइन 15, यह सेट अप होगे, कैंसिल होने के लिए इसका एंसर क् 1 प्लेस 12, 2 माइनस 11, 1 एंसर हुगा, साइन इसमें ही बतल लिजे, साइन 90 माइनस डाउन साइट का नंबर माइनस कर लिजे, आपका 12 आ जाएगा, आप चेक कर सकते हैं, कॉस 78, माइनस कॉस, कॉस 18, तो आप 90 माइनस 72, अपान साइन 72, कॉस 90 माइनस ठीटा, साइन ठीटा, के प्लेस 15 है, यहाँ भी साइन 15, प्लेस साइन 90 माइनस ठीटा, कॉस ठीटा, ठीटा के प्लेस में 78, कॉस 78, माइनस कॉस 90 माइनस ठीटा, साइन 72, अपान साइन 72, सभी कैंसिल है, 1 प्लेस 1 माइनस 2, 1 प्लेस 1 टू, और स्वारी यह 1 है, माइनस 1 इसकोल टू 1, शिम्पल, साइन वाया को सब्सक्राइब याँ डिल्मारी याँ डिल्मियू क्वर और पर होट्र क्या हम करें क्या यह तो स्वाल पॉसिवल नहीं है तो कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा तो यहां पे देखिए यहां पे आपका साइन है साइन 25 इंटू वन अपाउन हम इसे से 45 राइट कर सकते हैं कोई प्रॉलम इंटू करेंगे तो वही हो जाएगा ना कोई प्रॉलम तो न आउट नहीं है तो यहां पे देखिए साइन 25 इंटू वन अपाउन से क्या होता है टिगनामेट्री रेशियो फार्म से से किसका पोजिट होता है कॉस का तो यह हो गया आपका कॉस फोल्टी फाइव अब यहां पे देखिए को यहां कॉस टूंटी फाइव है इंटू वन पॉन कॉस एक टिगनामेट्री रेशियों किसका पोजिट होता है से का तो से का आप स्वारी साइन माप किजिएगा साइन का तो साइन 65 डिगरी अब तो सेट अप हो गया साइन का कॉस जो हमें चाहिए था तो किसी एक को बदल दीजिए यह इंटू फार्म में फर्स्ट को स्वारी एट माइनस पूर आपका है एट माइनस पूर फूर यह तो रॉंग है हम इसे चेंज कर रहे हैं तो यहां पे 90 माइनस 45 यह तो रॉंग हो रहा है अरे माप कीजिए यहां पे 65 है और हमने यहां 45 राइट कर दिया है यह 65 है यहां भी 65 है यहां भी 65 है यहां भी आप करते हैं सो 10-55 and 8-62 अब क्लियर हो गया and पगल पर आपका 65 है अब यहां भी देखिए कॉस 25 साइन 65 यह तो दोनों सेम ही है बस नहीं मापके डिफरेंट है तो ऐसा सेट अप करें जिससे इसका सेट अप सही हो जाए जिसे कॉस एक है कॉस है और चेंज़ करते तो 90 माइनस 65 कर लिए कॉस केसा और यहां साइन 65 रहन दीजे जिसे थीटा set लेहां सेम हो यहां पर देखे साइन 90 माइनस ठीटा क्या हो जाता है अप दोनयस और या सिखिवाई देस में हो है साइन 65 और बगल में भी आपका साइन 65 को सिस्तिफ़ इंट ही इंट इन इस फ़र्मूला sin square theta plus cos square theta is equal to 1 यह denominator identities का first formula है तो देखिए sin square theta theta place में क्या है 65 है तो सेम ही है ना तोनों तो sin square 65 plus cos square 65 is equal to 1 यह आपका answer है Now solution third to first sin 62 and minus cos 28 हमने आप सिर्फ में यह आपको बताया था कि अगर प्लेस और माइनस होंगे तो आपके left और right में रहेंगे वह भी प्लेस फॉर्म पर यह माइनस फॉर्म पर देखिए दोनों आपके माइनस फॉर्म पर है तो यह देखिए क्या setup है sin के साथ pair किसका होता है cos का ही होता है no doubt cos एक जो होता है उससे एक के साथ होता है यह भी no doubt मतलब दोनों setup सही है तो किसी एक को बदल लीजिए जिसे भी बदलना चाहें चलिए हम sin 62 को ही बदलते है तो sin 62 को हम sin 90-28 करेंगे बगल वाले नंबर को क्योंकि आप चेक कर लीजिए बगल से ही आपको नंबर लेना है कोई भी नंबर आप देखिए जैसे हम इसको solve कर रहे है देखिए 65 है cos sin 25 यहाँ था और यहाँ 65 हमने किसी एक को बदला इसे बदल दी है तो नंबर लेकिन किसका यूज की है बगल वाले का तो यहाँ भी हम बगल वाले का यूज कर लिए minus cos 28 sin 90 minus theta अब चेक भी कर सकते है 10 minus 8 2, 8 minus 2 6 sin 90 minus theta cos theta so cos 28 minus cos 28 cos से cos cancel यानि 1 minus 1 0 same आपका second number यह है किसी एक को बदल लीजे चलिए cos 1 को बदल देते है 90 minus बगल से नंबर ले लीजे 55 minus करके देखे 35 ज़रूर आएगा minus 6 55 cos 90 minus theta 6 theta 6 55 minus 6 55 से और एक दोनों सेम है तो आपका answer क्या हुआ 0 now question number 4 to first यहाँ पर देखे cos square 26 cos 64 and sign 26 अब यह देखे 10 और cot यह तो set up है से और है कि दोनों cancel हो जाएंगे तो यह नहीं इसका result तो से और है 1 ही होगा no doubt यहाँ पर देखे आप कुछ इसमें भी देखे तो किसी एक को बदलेंगे तो से और है कि यह भी आपके square होंगे क्योंकि एक को बदलेंगे तो दूसरा change होगा और into होगा यहाँ तो cancel होता ही नहीं है multiply में तो क्यों क्योंकि अगर हम इसे multiply setup करें क्योंकि अभी हमने last question किया तो हमारे यहाँ पर setup से कुछ ऐसा result मिले कि जो बगल वाले को भी work आ जाए क्योंकि इसे भी तो नहीं छोड़ना है ना उसे भी तो कुछ ना कुछ तो करना है तभी तो value solve होगी तो देखिए यहाँ पर आलदेडी के rewrite है cos square 26 अब यह है तो यहाँ कुछ ना कुछ तो इसमें भी करना है और यह single form पर है तो क्यों ना एक इसका ऐसा setup कर लें कि यह theta में 26 है तो इसमें भी 26 है तो क्यों ना एक setup से 26 भी बन जाए और हम इसके दोनों साथ कुछ कर पाएं तो यह 64 को ही हम change करते हैं तो कॉस है यहाँ पर इसे बदल दीजे 90 माइनस 64 के ज़िए हम 26 कर लीजे माइनस करके चेक कर सकते हैं 64 यह होगा 10 माइनस 64 8 माइनस 2 यह 6 और यह बगल में आपका sin 26 और इसमें सभी किसी एक को बदल दीजे यह तो पहले से clear है कि आपका 1 ही होगा कॉट 54 हमने बदला देखे 54 राइट कर लिया अब यहाँ पर देखे कॉस से कि स्कॉार 26 प्लस कॉस 90 माइनस ठीटा sin ठीटा sin 26 बगल में भी sin 26 है 10 90 माइनस ठीटा कॉट ठीटा यानि कॉट 54 अपान कॉट 54 यहाँ पर कैंसिल हुआ 1 हो गया लेकिन छोड़ना नहीं है कि कैंसिल हुआ तो उसे left करने है रखिएगा और यहाँ पर कॉस से कॉस स्कॉारी माप के दिएगा कॉस स्कॉार 26 तो यहाँ पर देखे sin 26 sin 26 इसका into करें इसे first में write कर लेते है क्योंकि हमें तो formula बनाना है तो यह हो गया आपका sin square 26 इसे बाद में लिख लीजिए कौन सा minus है तो आपको कोई effect होगा सभी तो plus पर ही है तो हम आगे पीछे लिख सकते है यहाँ पर one है अब भी हमने आपको बताया tignometry identity sin square theta plus cos square theta is equal to one तो यह one हो गया यहाँ भी one है तो is equal to two यह आपका answer है चली फोर्ट तुर सेकेंड से देखते है यहाँ sick है sick का pair तो अल्ड़ी कौसक होता है 10 का pair caught होता है यह भी setup है कौस का देखे कौस अगर किसी एक कुछ change कर ले आपका identity हो जाएगा जो भी हमने यहाँ पी लगा है चली यह one by one करते है sick कोई बदलते है थोड़ा name भी लेंदी है तो sick 17 कोई बदलते है तो कोई एक 90 माइनस numerator का number ले लिजे इन दोनों तो छोटे छोटे नेम है चली 10 को ही कर लेते है माइनस 22 नीचस ले लिए हमने यूज और कॉट 22 इसमें जो भी किसी एक को बदल दीजे चली कॉस किसी को भी बदल सकते है नो कोई भी प्रॉलम नहीं होगी 90 माइनस पगल वाली को ले लिजे 46 प्लेस कॉस स्क्वाइर 46 6 17 तो 6 17 ही होगा कॉस एक 90 माइनस ठीटा सेखी होता है 17 प्लेस 10 90 माइनस ठीटा ये भी आपका कॉट 22 कॉट 22 कॉस 90 माइनस ठीटा साइन साइन स्क्वाइर 46 प्लेस कॉस स्क्वाइर 46 कैंसिल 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 1 प्लेस 1 प्लेस साइन स्क्वाइर ठीटा प्लेस कॉस इस्कॉयल ठीटा आइडेंटीज तो आप आ लेडी जानते हैं क्या होता है वन तो वन प्लेस वन फ्लेस वन थ्री यह आपका एंसर है नौ फिल्टू फर्स्ट देखें सेम कुश्चन है साइन कॉस यह तो सेट अप है साइन यह थोड़ा सेट अप नहीं है कुश न कुश तो इं तिनों में करना पड़ेगे यह तो सलूशन है यह तो से क्लिवर है की वन प्लेस वन एंसर यह करने अब पहले तो इससे ही स्टार्ट करते हैं कॉस 90 माइनस 58 अपान साइन 58 इधर से कोई डाउट नहीं है तो देखिए कुछ हैसा सेट अप करें कि इसमें भी वर्क हो जाए तो साइन से तो यह कॉस एक का नहीं होगा इससे ही चेक करते हैं साइन 28 सेक है इसे हम बदल देते हैं सेक 90 माइनस क्या माइनस करें क्या 28 एक बार चेक करें क्या 28 10 माइनस 82 एंड 8 माइनस 26 राइट 62 ही है प्लैस कॉस सेक स्क्वाईर 30 एक इध्टर साइन 25 उत्त साइन 25 सेक 90 माइनस 2 ही चाहिए साइन 558 मानें साइन 23 इट ज्टर सेक 90 माइनस ठीट होता लिए नोडां सेक का कॉस एक का साथ ही होता तो यह 6 balancing तimme फो प्लेस कॉस है कि स्कुआर ठीटा 30 माफ कीजीगा यहां पर रॉंग हो गया सेक को हमने 90 माइनस जब चेंज किया तो 62 ही कर दिया ना हम तो सिफ चेक कर रहे थे यहां पर 28 होना चाहिए ना बाइ 28 माइनस कर रहे तब 62 आ रहा है ना तो 90 माइनस हम इसकी जगह में तो 90 माइनस 28 राइट करेंगे ना तो यह हो जाएगा 28 अब देखी साइन है यहां क्या है कॉसेक कॉसेक है किसी यह कुछ यह तो आपका कैंसिल हो गया नो प्रॉलम किसी यह को बदल दीजिए कॉसेक कॉं टिग्नामेट्री रिसियों क्या बोलते है वन अपान साइन बोलते है क्लियर प्लैस कॉसेक स्कॉर थर्टी अब यह भी आपका कैंसिल हो गया तो वन प्लस वन टू तू माइनस वन अब यह सिंगल है अब सुच रहा हूं कि सरक कॉसेक थर्टी क्या करें अरे भाई कॉसेक थर्टी की वैल्यू होती है आप तो डिगदी में देखे होंगे ना जिरो थर्टी पोर्टी फाई फाई सिक्स्टी नाइन टी सभी क्यों होती है मतलब जंड़ि लेकिन इनके फिक्स नहीं होते इसलिए हम और अइसा ट्रिक से इससे सॉल्ब करें तो कॉसेक 30 का वन लिजिए CornikGy क्या होता है 1 upon 2, अब कॉसिक क्या होता, पोजिट होता है, देखिए, तो 1 upon 2 का पोजिट कर दीजिए, 2 upon 1 means 2, बस तो कॉसिक 30 value क्या होगे, 2, 2 का स्क्वाइर कर दीजिए, तो 2, यह आपका minus 1 था, 2 minus 1, 1, 2 का स्क्वाइर 4, यहाँ पे आपका result हुआ 5, यह आपका answer है, now 4 to second, 5 to second माप कीजिएगा, तो चलिए solve करते हैं, देखिए, upon, हमने आपको पहले बताया था, plus minus, अगर plus minus है तो अगल बगल होंगे, into होंगे तो बगल में होंगे, divide का form आउपर नीचे होगा, तो देखिए, sick का कॉसिक होता है, हाँ होता है, तो चलिए इससे setup करते हैं, तो sick 29, कॉसिक को बदल दीजिए, तो कॉसिक, माप कीजिए, कॉसिक ही है, 90 माइनस उपर से आप नमबर ले लिजिए, और आप चेक कर लिजिए, यही होगा, होगा, अब देखिए, हाँ, into form पे, तो कितने है, टिग्नामेट्री रेशियो, 1, 2, 3, 4, 5, 5 के पेर तो बनते नहीं ह भाई, 4 के पेर बन जाएंगे, 2, 2 की, कैंसिल तो होना है, यह into होना है, तो 2, 2 के पेर चाहिए, लेकिन यहाँ 5 है, तो गौर्स देखिए, 45 डिग्री है, तो वही बात हो गई ना, कि हमारे डिग्नी में होते हैं, 0, 30, 45, 60, 90, तो इसकी वैल्यू तो अल लेडी हमारे पास ह लिए, तो यह 8 जो होगा, 82 से होगा, no doubt, तो बच किया गया, यह दोनों तो बच गये, यह दोनों यह इसके साथ हो जाएंगे, simple, तो इनको पास में आप लिख लीजिए, तो फिर पेर बना लिए, सीधे right कर दीजिए, किसे बदलना चाहिए इसे, तो इसे बदल लीजिए, कॉट 8 है, तो आप लिख लीजिए, 90 माइनस 82, मैनस करके देख लीजिए, 8 होगा, और कॉट 82 के बगल में कर लीजिए, clear, चलिए, यह complete हुआ, इसे भी पास में कर लीजिए, तो किसे एक को बदल दीजिए, कॉट हमने 17 को बदल दिया, 90 माइनस 73, अब चेक कर सकते हैं, 10 मा मैनस 71, और 73 को बगल में कर लीजिए, कॉट 73, कॉट 45 को बाहर कर दीजिए, चोकि इसकी वैलु तो हमारे पास आ लेडी, अब लेवल है, ठीक है, अब चलिए, यहाँ पे और देखते हैं, माइनस 3, साइन स्क्वाइर 38, प्लस साइन स्क्वाइर 52, किसी एक को बदल प्लस साइन स्क्वाइर 52 को बदल देते हैं, तो यहाँ पे हम लिखेंगे, साइन स्क्वाइर 90 माइनस, क्या लिख दें, 38, आप चेक कर लिजिए, 52 ही होगा, 10 माइनस 82, और 8 माइनस 3, 5 हो गया, सेट अप, चलिए, यह तो क्लियर हो गया, सेक 29, कॉस 90 माइनस ठीटा, सेक 29, 2 कउट 90 माइनस ठीटा, 10 ठीटा, नोद आउट, क्या हो जाएगा, 10 ठीटा, यानि 10, 82, इंटु कॉट 82, इंटु कॉट 90 माइनस 3, तो यह कॉट 90 माइनस ठीटा, 10, 73, और यहाँ पे कहा है, कॉट 73, अब यहाँ पे देखे, बहुत टाइम सम लिखना है, कॉट 40, सबसेट हो गए चलिए वन बाई वन करते हैं कैंसिल हो गया वन प्लेस टू टेन एटी टू एटी टू यह दो दोनों पीर हैं न तो टैन एटी टू ऐसे इसकांसर वेली वन होती है लेकिन आप सौल कर लीजिए कॉड को बदल लीजिए टिक्नमेट्री में किसका पोजिट होता है कॉड टेन होता है तो टैन एटी टू सेम आपड़ी भी देखिए 1073 है किसी एक को बदल लीजे ऐसा नहीं है कि हम जो बदल रहे हैं उसी को बदल लिए पॉट को बदल लिए तो आपके 1073 इंटु वन वही हो गया और यह आपका टिगनमेट्री आइडेंटिटीज है क्या है टिगनमेट्री आइडेंटिज साइन स्कॉार ठीटा प्लस कॉस्ट इसकॉार ठीटा इसकॉल टू वन क्या होता है वन सिंपल अब यह टेन अटी टू सी है कैंसिल 1073 इस 1073 है तो वन प्लस यह पूरा सुलूशन पाइनस थ्री इसकॉल टू जीरो नाव कॉस्ट नमबर सिक्स एक्स्प्रेसिज आप दो फॉलॉइं टर्न टिगनमेट्री रिस्यो आफ एंगल बेट्विन जीरो एंड फोर्टीफाइड यानि जो यहां पर हमें डिगदी यहां पर गिवन है अकॉर्डिन तू दी क्योंकि हम तो राइट एंगल्स के अकॉर्डिन कर रहे हैं तो 90 में हम क्या माइनस करने कि 81 हो इस बार हमारा हेल्प बगल वाला नहीं करेगा यह बात यहार रखिएगा तो हमें चेक करना है कि 90 में क्या माइनस करने कि 81 हो जाएगा तो से और है कि 9 ही माइनस करने तो 81 हो जाएगा no doubt 90 में से 9 गया 81 890 simple clear यह तो clear है यह तो फिर आप अगर आप doubt में है तो 90 में से उस number को minus कर दीजिए जिसे आप बदल रहे हैं तो 10 minus 1 9 यह आपका cancel हो गया 9 हो गया plus सभी को change करना है इस जो आपका first second है सभी को change कर दीजिए वही आपका answer है जहाँ कॉस है कॉस को ही बदल दीजिए 90 में आप क्या minus करेंगे तो 1972 minus करके आप चेक कर सकते हैं यह आपका 2 हो गया 2 और यह 8 minus 7 1 clear तो 10 minus 2 माप किजिएगा 8 होगा clear ना 1090 minus theta क्या होता है cot जहाँ पे सिर्प आपका name change होगा 9 degree plus cos 90 minus theta sin theta तो sin 18 degree यह आपका answer है देखिए change होगा ना 0 से 45 degree में यह 0 से 45 के बीच ही है ना degree तो आप लिख सकते हैं where 9 degree and 18 degree better than 0 and 45 degree आप चाहाँ तो यह write कर सकते हैं clear अब यहाँ पे second पी वही है cot 90 minus 49 तो आप लिख लीजे cot 90 minus 41 plus cos 6 1941 minus 49 हो गया cos 6 90 में से 3 minus कर दीजे 87 87 390 होता है ना अब cot 90 minus theta क्या होता है 10 तो 10 आपका हो गया 41 degree plus cos 90 minus theta cos से किस के साथ होता है 6 के साथ तो 6 3 degree इसे भी चेक कर दिए कि आप 0's 45 के बीच है यह 0 से 45 के बीच दोनों है तो आप लिख सकते हैं कि 3 degree and 4 degree between 0 degree and 45 degree यह आपका answer हुआ तो 6 number complete तो आज के लिए इतना है thank you have a nice day यह अपकाते हैं यह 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 शच्द़